Hundred plus two hundred plus five hundred and twelve hundred. Oh my God, इतने खर्चे। ओह हाय एवरीवन, आप सभी का इंडियन मनी के Hindi यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं रिया। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर मैं कर क्या रही थी। दरअसल मैं अपने खर्चों को जोड़ रही थी जो कि मैंने पिछले महीने किया है, और मैं बहुत ही शॉक्ड हूं कि मैंने कितना ज्यादा स्पेंड कर दिया है। जी हाँ, ऑलमोस्ट मेरे इनकम से भी ज्यादा मैंने खर्चे कर दिए हैं। और ये तब होता है जब आप फाइनेंशियली एजुकेटेड नहीं होते हो या फिर बहुत सारे फाइनेंशियल मिस्टेक्स कर रहे होते हो। मेरे साथ साथ बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ये गलतियां कर रहे हैं और उन्हें इन सब चीजों को अवॉइड करना चाहिए। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी वो 10 फाइनेंशियल मिस्टेक्स जो हम कर रहे हैं और हमें उन्हें अवॉइड करना है। वेल, ट्वेंटीज तो बहुत खूबसूरत होती है। हम नए लाइफ एक्सपीरियंसेस को देखते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज और ड्यूटीज की ओर अपना पहला कदम बढ़ाते हैं। हम सबको ही ट्वेंटीज के एज में ही पहली जॉब मिलती है और जैसे ही जॉब मिलती है हमें लगता है कि हमारे पास बहुत सारे पैसे हो गए, मैं जहां चाहूं वहां खर्च करूंगी। लेकिन क्या ये सही स्टेप होगा? आपको इस वीडियो में सब समझ आ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं वो सबसे पहला मिस्टेक जो हम सब कर रहे हैं। तो सबसे पहला मिस्टेक जो हम कर रहे हैं वो है not learning how to budget, यानी कि हम अपना बजट ही प्रिपेयर नहीं कर रहे हैं, हम सीख ही नहीं पा रहे हैं कि बजट कैसे बनता है। अब आप महीने में तीस हजार रुपए कमाते हो, अब उसे कहाँ स्पेंड करना है इसे आप प्रिपेयर नहीं करते हो तो आपके पैसे इधर उधर खर्च जाएंगे, एक्सपेंसेस होंगे जो कि अनअवॉइडेबल होंगे। आप समझ नहीं पाओगे कि आपके पैसे खर्च कहाँ हो रहे हैं और मंथ एंड में या फिर मंथ मिड में आपको ये लगेगा कि आपने वो बहुत सारे प्रोडक्ट्स नहीं खरीदे हैं जो एक्चुअली में बहुत इंपॉर्टेंट था, और ऐसे में आप फंस जाते हो। इसलिए इंपॉर्टेंट है अपने बजट को प्रिपेयर करना। आप एक एक्सेल शीट बना लो, वहां पर अपने बजट को प्रॉपरली लिख दो कि आप इस महीने में ग्रोसरीज पर इतने खर्च करोगे, आपका ट्रैवल एक्सपेंस इतना होगा, और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स जैसे कुछ बेसिक नेसेसिटी है, अगर आप दवाइयों पर चलते हो यानी कि कुछ आपके मेडिसिन हैं तो वो उसके एक्सपेंसेस अलग लिख लो। और बारी बारी से सबको अलग अलग भागों में बांटकर एक बजट प्रिपेयर करो। और अगर आप ये करते हो तो आप देखोगे कि आपके जो एक्स्ट्रा खर्च हो रहे हैं वो नहीं होंगे और अकॉर्डिंगली आपका फिनेंस जो है वो मजबूत होता जाएगा और आप फाइनेंशियली फ्रीडम पाते जाओगे। दूसरी मिस्टेक जो हम सब कर रहे हैं वो ये है कि spending more money than you make, मतलब हम खर्च ज्यादा कर रहे हैं, हमारा इनकम कम है। मतलब अगर मैं पच्चीस हजार रुपए कमा रही हूँ, मेरे खर्चे सत्ताईस अट्ठाईस हजार रुपए हैं, तो यहाँ पर फिर क्या होगा, आप या तो लोन लोगे या तो डेट में चले जाओगे और ऐसे में आपके ऊपर प्रेशर बढ़ेगा और अगले मंथ फिर आपको लोन लेना पड़ेगा पिछले मंथ के लोन को चुकाने के लिए, और ऐसे में आपका पूरा फाइनेंशियल ग्राफ बिगड़ता जाएगा। इसलिए इस मिस्टेक को भी अवॉइड करना है। मतलब उतना ही खर्च करो जितना आप कमा रहे हो या फिर उतने से कम खर्च करो जितना आप कमा रहे हो। अगला मिस्टेक जो हम सब कहीं ना कहीं कर रहे हैं वो है taking on credit card debt.
जी हाँ, क्रेडिट कार्ड कभी-कभी बहुत ही लाभदायक होते हैं, ये मैं मानती हूँ, लेकिन ये हमारे दिमाग में एक ऐसा छाप छोड़ती है कि हमें लगता है कि हमारे पास बहुत सारे पैसे हैं स्पेंड करने को। ऐसे में हम अननेसेसरी चीज़ों पर उसे खर्च करते हैं, जैसे कि कपड़े, जूते और अपने अलग-अलग एक्सपेंसेस। जबकि आपको क्रेडिट कार्ड तभी यूज़ करना चाहिए जब आपको किसी ऑफर को अवेल करना हो या फिर कुछ वैसी चीज़ों को अवेल करना हो जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ना कि नॉर्मल एक्सपेंसेस। और ऐसे में क्रेडिट कार्ड डेट बढ़ता जाता है। आपको बता दें कि क्रेडिट कार्ड डेट हो जाने के बाद आपको काफ़ी इंटरेस्ट भरना पड़ता है और ये जो बाय नाउ पे लेटर का स्कीम है ना, ये कहीं से भी लाभदायक नहीं होता है अगर आप डेली एक्सपेंसेस में इसे यूज कर रहे हो तो। जानकारी के लिए आपको बता दें कि क्रेडिट कार्ड एक ह्यूज अमाउंट चार्ज करती है, इंटरेस्ट की बात कर रही हूं मैं, वो है 36% पर एनम। तो सोच लीजिए कि आप कितना ज़्यादा इंटरेस्ट क्रेडिट कार्ड के तौर पर पे कर रहे हो और ऐसे में आप कितने बड़े प्रॉब्लम में फंसते जा रहे हो। धीरे धीरे वो बढ़ता जाएगा, आपको एक लत लग जाती है क्रेडिट कार्ड की और उसके बाद वैसे ही आपके एक्सपेंसेस बढ़ते जाएंगे। बाद में आपके पास जब कुछ नहीं बचेगा, मतलब जब उसकी लिमिट भी क्रॉस हो जाएगी, तब आपको या तो लोन लेना पड़ेगा या किसी और से उधार लेकर उसे चुकता करना पड़ेगा। फिर आप दूसरे उधार को चुकता करने में लग जाओगे और, और ऐसे में आपकी लाइफ पूरी की पूरी मेसी हो जाएगी। नेक्स्ट मिस्टेक जो हम सब कर रहे हैं वो ये, यानी कि हम सब फेल हो रहे हैं एक फाइनेंशियल गोल को स्टैब्लिश करने में, सेट करने में। और ऐसे में बाद में जाकर जब आपकी एज रिटायरमेंट की होगी, उस वक्त आपके पास बहुत कम पैसे होंगे, ना आपके पास इमरजेंसी फंड होगा, ना आपके पास कोई सेविंग्स होगी और बाद में आपको अपने बच्चों पर रिलाई होना पड़ेगा। और अदरवाइज हो सकता है कि अगर आपके बच्चे आपको रखने से मना कर दे तो आप सोचिए कि बाद में जाकर आपको किन मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। तो आप सबको एक गोल सेट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रॉपर प्लानिंग के थ्रू अपने फाइनेंशियल गोल को सेट कीजिए कि हाँ, इस मंथ मैं इतने सेविंग्स करूंगा या नेक्स्ट मंथ तक मैं इतनी सेविंग्स कर लूंगा। एक गोल सेट कर लो कि अगर आप इतनी सेविंग्स कर रहे हो तो बाद में जाकर आपको कुछ एसेट खरीदना है, घर खरीदना है, कोई प्रॉपर्टी लेनी है, इस टाइप से कुछ ऐसी चीज़ें हमें करनी होगी ताकि आप प्लानिंग कर सको और आपका गोल जो है वो प्रॉपर सेट हो। नेक्स्ट मिस्टेक है not starting to save money, यानी कि हम शुरुआत ही नहीं कर रहे हैं कि पैसे को हम सेव करें। अब मैं 22 साल की अगर हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि मेरे पास काफ़ी वक्त है पैसे बचाने के लिए, फिलहाल मैं खर्चे करूंगी, मैं अपने लाइफ को जीऊंगी, ये सब कुछ हम सोचते हैं। बट प्रैक्टिकली जब ऐसी चीज़ें होगी कि आप एक एज में पहुंच जाओगे, जब आप रिटायर होने वाले हो, काफ़ी बूढ़े हो चुके हो, उस वक्त अगर कुछ ऐसी इमरजेंसी आ जाती है जहां पर आपको इमरजेंसी फंड की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन आपने तो कुछ सेव ही नहीं किया, फिर क्या होगा? आप एक ऐसे सिचुएशन में पहुंच जाओगे जहां पर आपको ऐसा लगेगा कि काश अगर मैंने पैसे सेव कर लिए होते, अपने ट्वेंटीज़ से ही इन्वेस्टमेंट शुरू कर देता या सेविंग्स शुरू कर देता या कर देती, तो शायद आज ऐसे वक्त मुझे ना देखना पड़ता। तो इसलिए अभी से पैसे सेव करने बहुत इंपॉर्टेंट है और जितनी जल्दी आप इसकी शुरुआत करोगे उतना ही ज़्यादा आप पैसे सेव कर पाओगे, या जो भी हो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो कहीं तो वो भी एक अच्छा आइडिया है ताकि बाद में आप उस फंड को निकाल सको और अपने रिटायरमेंट एज में यूज़ कर सको। तो जितनी जल्दी आप इन्वेस्टमेंट करोगे या जितनी जल्दी आप अपने सेविंग्स को स्टार्ट करोगे उतनी ही ज़्यादा आपको कॉर्पस मिलेगी। अगली गलती जो हम सब कर रहे हैं वो ये कि not having an emergency fund. Emergency fund क्या होता है? बेसिकली इमरजेंसी फंड ये होता है कि हम प्रॉपरली कुछ पैसे सेव कर चुके होते हैं ताकि फ्यूचर में अगर हमारे पास कुछ ऐसी ज़रूरत होती है कि अब मेरा घर बिक गया, हम बहुत लोन में चले जा चुके हैं, मेरे पास कुछ सोल्यूशन नहीं है, या फिर घर परिवार में कुछ हो गया, किसी का एक्सीडेंट हो गया किसी भी टाइम पर, तो वो इमरजेंसी फंड जो है वो आपके लिए अमृत साबित होता है। बिल्कुल, अब आपको इमरजेंसी फंड उतना इकट्ठा करना चाहिए कि आपके छह महीने के एक्सपेंसेस को वो सह सके। और ये सिर्फ रिटायरमेंट के एज के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। मान लो कि आपकी जॉब अचानक से चली जाती है और आपने इमरजेंसी फंड इकट्ठा कर रखा है, तो फिर छह महीने तक आप बेफिक्र रह सकते हो क्योंकि आपके पास इमरजेंसी फंड होगा और आप तब भी फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होगे, आपको किसी और पर रिलाई होने की जरूरत नहीं पड़ेगी और तब तक कोई जॉब आप ढूंढ सकते हो। तो अगर आपने इमरजेंसी फंड इकट्ठा नहीं किया है तो अगले महीने आप कैसे स्पेंड करोगे ये सोचने वाली बात हो जाएगी और उसके बाद आपको किसी और पर रिलाई करना पड़ेगा। तो नेक्स्ट मिस्टेक जो हम कर रहे हैं वो ये है कि not building a good credit score. Basically इसकी जरूरत तब आती है जब आपको कोई लोन लेना होता है और ये इस चीज का प्रूफ होता है कि आप पे कोई विश्वास कर सकता है, बेसिकली बैंक। और ऐसे में अगर आपका क्रेडिट स्कोर अच्छा नहीं है तो बैंक आपको लोन नहीं देगी, जिसकी वजह से आप अपने सपनों को पूरा नहीं कर पाओगे, जैसे कि घर बनाना या फिर ऑफिस बनाना, कोई बिजनेस शुरू करना। किसी भी बिजनेस को शुरू करने के लिए अगर आपको लोन चाहिए तो वो नहीं मिल पाएगा क्योंकि आपका क्रेडिट स्कोर अच्छा नहीं होगा, क्योंकि पास्ट में आपने कुछ ऐसी गलतियां की हैं, अपने ट्वेंटीज़ में ऐसी गलतियां की हैं जिसकी वजह से आपका क्रेडिट स्कोर खराब हो चुका है। नेक्स्ट मिस्टेक जो मैं, आप और न जाने बहुत सारे ऐसे लोग करते आ रहे हैं जो थोड़ा भी कमाते हैं, स्पेंडिंग केयरलेसली। जी हाँ, बेफिक्र होकर खर्चे करना। अब मेरे पास पचास रुपए आ चुके हैं, मुझे ज़रूरत नहीं है चॉकलेट की, लेकिन मुझे पता है कि मेरे जेब में पचास रुपए हैं और मैं चॉकलेट देखकर खरीद सकती हूँ, तो मैं खरीद लूंगी। और बस इसे ही एक बेहतरीन एग्जाम्पल कह सकते हैं स्पेंडिंग केयरलेसली। आपको बता दें कि इसकी जगह पर ये मेरा भाड़ा हो सकता था, मैं कहीं जा सकती थी, पचास रुपए में मैं एक जगह से दूसरी जगह पहुंच सकती थी, मतलब शायद मेरे ऑफिस से मेरे घर, लेकिन मैंने चॉकलेट खरीद लिए। अब चॉकलेट में वो पचास रुपए मैंने स्पेंड कर दिए, अब पचास रुपए मुझे एक्स्ट्रा चाहिए होगा ताकि मैं घर पहुंच जाऊं। तो ये बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल है कि मैं बेफिक्र होकर पैसे इधर उधर उड़ा रही हूँ जिसकी ज़रूरत शायद नहीं थी। हो सकता है क्रेविंग्स हो, वो अलग बात है, बट बस ऐसे ही क्योंकि मुझे चॉकलेट दिख गया, मैंने चॉकलेट खरीद लिया। अब एक और एग्जाम्पल मैं दे देती हूँ। अगर आपके घर में एक सोफा है, वो पुराना है, लेकिन वो काम चला रहा है, जरूरत नहीं है फिलहाल आपको दूसरे सोफे की, लेकिन आप एक ऐसे जगह पर जाते हो जहां पर बहुत सारे सुंदर सुंदर सोफाज हैं जिसे देखकर आपका मन मोहित हो चुका है, तब आपको लगता है कि नहीं, मुझे ये सोफा तो चाहिए। और ऐसे में आप क्या करते हो, सोफे को खरीद लेते हो, उस सोफे को बाहर फेंक देते हो। बैठना तो सोफे पर ही है, बेसिकली बैठना ही है और उसकी अभी ज़रूरत नहीं थी, लेकिन मैंने पैसे खर्च कर दिए। अब मंथ एंड में कोई फंक्शन हो जाता है जहां पर आपको कुछ पैसे इन्वेस्ट करने हैं, किसी को कुछ गिफ्ट करना है, क्या करोगे आप? फिर से दूसरे पैसे खर्च करोगे। यहाँ पर हमें समझ में आता है कि हम बेफिक्र होकर पैसे तो इधर उधर डाल रहे हैं, लेकिन बाद में हमें उसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा जब मुझे शायद दूसरे को गिफ्ट करने के लिए अपने हस्बैंड या अपने पापा से पैसे लेने पड़े, क्योंकि मेरे पास जो पैसे थे वो मैंने सोफा खरीदने में खत्म कर दिया। तो इसलिए हम ये बड़ी गलती जो है ना करें तो वो बेहतर हो। तो अगली गलती है डिलेइंग सेविंग्स फॉर रिटायरमेंट। अब मेरी उम्र फिलहाल 22 साल की है, तो मैं ये सोचती हूँ कि अभी कोई उम्र थोड़ी है रिटायरमेंट के लिए सेव करने के लिए। बिल्कुल गलत, ये सोच बिल्कुल गलत है और ये रिसर्च में प्रूव भी हो चुका है कि जितनी जल्दी आप शुरुआत करते हो सेविंग्स की रिटायरमेंट के लिए, उतनी ही जल्दी आपको रिटायरमेंट मिलती है, क्योंकि हर कोई 70 या 80 वर्ष तक नहीं कमा सकता है। रिटायरमेंट का मतलब बहुत ही साफ है कि उस एज के बाद, उस प्रॉपर एज के बाद आप पैसे नहीं कमा सकते हो, कोई सोर्स नहीं होगा इन्वेस्टमेंट का, तो जो कुछ भी होगा वो आपकी सेविंग्स ही होगी। तो हम ये जो सोचते हैं कि 22 साल की उम्र है, अभी कोई एज नहीं है, 26 साल की उम्र से मैं सेविंग्स करूंगी, तो वो सोच हमें यहीं पे बदलनी चाहिए, क्योंकि जितनी देरी हम इसमें करेंगे उतनी ही देरी से हमारी रिटायरमेंट एज फिक्स होगी। अगली और आखिरी गलती जो मैं आपको बताना चाहूंगी वो ये है कि not taking calculative risk. Twenties एक ऐसी एज होती है जहां पर आप बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स कर सकते हो। हम में से कोई बहुत बड़ा तभी बनेगा जब बहुत बड़ा कोई रिस्क लेगा। यानी कि अगर आप कोई रिस्क नहीं ले रहे हो, अपने कंफर्टेबल जोन में हो कि आपकी बीस हजार रुपए की नौकरी लग गई है और अपने घर पर आप कंफर्टेबल हो, वर्क फ्रॉम होम चल रहा है, सब ठीक है, कोई एक्सपेंसेस नहीं है क्योंकि आप कहीं बाहर नहीं जा रहे हो, लेकिन यहाँ पर समझना ये होगा कि आपकी ग्रोथ भी नहीं हो रही है। अगर आप कोई बड़ा रिस्क नहीं लेते हो, अपने जोन से बाहर नहीं निकलते हो, अपने कंफर्टेबल जोन से बाहर नहीं निकलते हो, तो आप बहुत कुछ बड़ा नहीं कर सकते हो। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ये 10 वो फाइनेंशियल मिस्टेक्स हैं जो हमें अवॉइड करना है, यानी कि मुझे भी और आपको भी। मैं भी कोई सेविंग्स नहीं कर रही हूँ, लेकिन इन वीडियोस के लिए प्रिपेयर करते समय मैं भी ये समझ चुकी हूँ कि मुझे भी सेविंग्स करनी होगी, मुझे भी कहीं इन्वेस्ट करना होगा ताकि फ्यूचर में जाकर अगर कोई इमरजेंसी होती है तो मेरे पास भी सेविंग्स हो, मेरी भी रिटायरमेंट एज बहुत कम हो, मैं भी 60 वर्ष की आयु से कमाना बंद कर दूं, नौकरी करना बंद कर दूं, मैं भी अपने माता-पिता को एक अच्छी जिंदगी दूं। और इसके लिए हम सबको ये तमाम फाइनेंशियल मिस्टेक्स नहीं करने हैं।
उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। फिलहाल के लिए बस इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।